हाई आप देखरें दिललन टॉप अभी हाली में दो फैमिली मैन नाम की एक वेब सीरीज आई जिसको टुकडों में काफी तारीख फे मिली इस सीरीज का एक पॉजिटिव फैक्टर था कि उसमें ना काम करने वाले दो चाइल्ड आर्टिस्त हैं मैं एक और विदांत नाम है दोनों बच्चों ने फैमिली मैन में मनोश बाशपाई और प्रियो मनी के बच्चों के किर्दान निभाए हैं वैसे गर देखा जाये तो आजकल सीनियर लोगों की फिल्मों में बच्चों के करने के लिए कुछ खास रहता नहीं है इसमें हम फ्रांडी जैसी फिल्म को नह अमालगी नहीं होती थी लेकिन उन फिल्मों में काम करने वाले बच्चे हमें याद रह जाते थे ऐसी ही एक बच्ची का नाम है सना सहीद सना सहीद कौन है सबसे पहली बात तो यह है करन जोवर ने आज डिरेक्टर अपने करियर की पहली फिल्म बनाई थी कुछ-कुछ हो किया था उनका नाम है सना सहीद सना उस समय अपने पिता और उनकी बेस्ट फ्रेंड के बीच में क्यूपिड प्ले करती है मतलब दादी के साथ मिलकर शारुक खान और का जोल के किरदारों को आपस में मिलवाती है इसलिए उने याद किया जाता है बाद में जब सोशल मीड प्लेट वहां गई सना कुछ कुछ होता है कि बाद भी इंडस्ट्री में ही रही अगली बार उन्हें देखा गया सलमान खान रानी मुकर जी और प्रीती जिन्ता की फिल्म हर दिल जो प्यार करेगा में इस फिल्म में उनकी किरदार को स्पेशल अपेरेंस वाली काटेगरी प्री में रखा जा सकता है लेकिन कमाल की बात यह है कि इस फिल्म में भी उनका ना मंजली ही था अगली बात यह है कि वो आजकल कहा है फिल्मों से दूर होने के बाद सना बच्चों के शोव Fox Kids में काम करने लगी. 2003 के बाद वो आक्टिंग सीन से बिल्कुल ही गायब हो गई. फिर वो देखी 2008 में Sony TV के Daily Soap, बाबुल का आंगन छूटे ना. इसमें उन्होंने लीड कारेक्टर की बेहन चाया जोशी का रोल प्ले किया था, मतलब No More Child Artist. इसी समय सना के हिस्से उनके करियर का पहला लीड टाइटल रोल आता है. सब टीवी पर आने वाला कॉमेडी शोव लो पूजा हो गई इस घर की. इसमें उन्होंने पूजा नाम की एक लड़की का रोल किया था, जो पंजाब की भटिंडा से सिंगर बनने मुंबई आती है. अब बड़े होने के बाद उनकी पहली फिल्म थी, करन जोहर की ही डिरेक्शन में बनी, Student of the Year. इसमें उन्होंने एक वरुन्धवन सिदात मलोतरा और अलया भट के साथ अपना प्रॉपर फिल्म डेब्यू किया. लेकिन इससे उनके करियर में कुछ खास फायदा नहीं हुआ. एक अथ फिल्म में आइटम नंबर करने का मौका मिला और फिर गुमनामी के जो बादयल मों मंडराने लगे. हालकि सना लगा था टीवी रियालिटी शोज में काम करती रही. वो जलग दिखलाजा, MTV Splits Villa और नच बली ये जैसे शोज में बत और कंटेस्टेंट नजर आई. आखरी बार वो इसी साल यानि 2019 में कलर्स चानल पर आने वाले कॉमेडी शो खत्रा खत्रा और कुकरी शो किच्छन चैंपियन में बत और गेस्ट दिखाई दी थी. ये थी आपके लिए हमारी तरफ से एक नॉस्टाल्जिया की गोली, अब गायद आप पानी बीजिए और मौज करिए. ये हमारी वीडियो यही तक थी, देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, आपका कोई विचार है तो ज़रूर कॉमेंट सेक्शन खुला है, लिखिये, और हमारा इंस्टेग्राम प्रोफाइल ज़रूर जाकर फॉलो करें, हमें पता है कि आप फेस्बुक पर और यूट्यूब पर भी है, नोटिफेशन पाने के लिए आपने बेल आइकन भी जो है वो प्रेस कर रखा है, अब जाए इंस्टेग्राम पर और ये काम कर लीजिए, बाकी देखते रहें दिललनट और शुक्रिया,